नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल Gk Sansar पे। और आज हम सब हिंदी साहित्य से जुड़े 1000 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों का जो सीरीज चल रहा है उसका पार्ट ए डिस्कस करेंगे, क्योंकि हम लोगों ने पार्ट सेवन तक पहले डिस्कस कर लिया। तो पिछले सभी पार्ट को देखने के लिए आप प्लेलिस्ट में जाइए और वहां से आप हिंदी साहित्य पे क्लिक करके सभी पिछले पार्ट को देख सकते हैं। और इसका पीडीएफ के लिए आप Telegram चैनल को ज्वाइन कीजिएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और अगर कोई क्वेरी हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बता सकते हैं। और वीडियो पसंद आने पे लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं और क्वेश्चन नंबर फर्स्ट यहाँ पे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कहता है, प्रश्न संख्या एक है, नक्सिक वर्णन की श्रृंगार परंपरा का आरंभ माना जाता है। अगर आपने पहले से पढ़ रखा है तो यहाँ पे आप खुद से जवाब देने की कोशिश कीजिए और देखिए क्या रिवीजन के तौर पे आप यहाँ पे इन प्रश्नों का सही कर पाते हैं या नहीं। और अगर नहीं जानते तो यहाँ से आप सीख पाएंगे। तो नक्सिक वर्णन की जो श्रृंगार परंपरा का आरंभ माना जाता है वो है राउरवेली। क्या है? राउरवेली। तो यहाँ पे ऑप्शन बी जो है सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर टू देखिए क्या कह रहा है, आचार्य शुक्ल ने हिंदी का आविर्भाव कब से माना है? यानी कि शुरुआत या जहां से उद्गम जो कहते हैं ना, आचार्य शुक्ल के द्वारा हिंदी का क्या माना जाता है? प्राकृत से, संस्कृत से, या फिर प्राकृत की अंतिम अपभ्रंश अवस्था से, या पाली से। तो अगर हम आचार्य शुक्ल के द्वारा हिंदी का जो आविर्भाव माना जाए, देखा जाए, तो क्या यहाँ पे होगा? तो होगा आपका प्राकृत की अंतिम अपभ्रंश अवस्था से। तो यहाँ पे सी आपका सही जवाब रहेगा। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, चर्यापद है। हमने आपको चर्यापद के बारे में पहले भी बताया है। तो चर्यापद क्या है? तो चर्यापद जो है वो बौद्धों द्वारा तांत्रिक चर्या के समय गाए जाने वाले पद हैं। चर्यापद क्या है? बौद्धों द्वारा तांत्रिक चर्या के समय गाए जाने वाले पद है। तो यहाँ पे ऑप्शन आपका जो डी है वो बिल्कुल सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए क्या कहता है, उपदेश रसायन रास के रचयिता कौन है? इस क्वेश्चन को भी हमने करवाया आपके साथ, है ना। तो यहाँ पे आंसर क्या रहेगा? तो रहेगा जीनदत्त सूरी। उपदेश रसायन रास के रचयिता कौन है? Jindatt Suri. Question number five देखिए, पुंड या पुष्य को हिंदी का प्रथम कवि किसने माना है? पुंड या पुष्य को हिंदी का प्रथम कवि किसने माना है? तो किसने माना है? शिव सी सेंगर ने। किसने माना है? शिव सी सेंगर ने। तो यहां पे ऑप्शन जो डी है सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए क्या कहता है, अपभ्रंश साहित्य के वाल्मीकि किस कवि को माना जाता है? अपभ्रंश साहित्य के वाल्मीकि जो माना जाता है वह किस कवि को माना जाता है? तो है स्वयंभू। कौन है? स्वयंभू। तो यहाँ पे बी आपका सही जवाब रहेगा। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, उक्ति व्यक्ति प्रकरण किस प्रकार की रचना है? श्रृंगार ग्रंथ है, व्याकरण ग्रंथ है, शब्दकोश है या वीर काव्य है?
तो इसका सही आंसर क्या रहेगा? व्याकरण ग्रंथ है ना, ऑप्शन बी। ढोला मारू रादुहा के जो दोहा है उसको हेमचंद और बिहारी के दोहों के बीच की कड़ी किसके द्वारा माना गया है? श्याम सुंदर दास, डॉक्टर रामकुमार वर्मा, हजारी प्रसाद द्विवेदी या जॉर्ज ग्रियर्सन? तो यहाँ पे सही आंसर क्या रहेगा? हजारी प्रसाद द्विवेदी। ऑप्शन यहाँ पे जो सही रहेगा वो सी रहेगा, ठीक है, option C is the right answer. Question number nine देखिए, महापंडित राहुल सांकृत्यायन ने किस रासो ग्रंथ के पद को जज्जल नामक किसी कवि की रचना घोषित किया है? तो यहाँ पे सही जवाब जो रहेगा वो रहेगा हमीर रासो, यानी कि सही आंसर यहाँ पे रहेगा आपका ऑप्शन बी, ठीक है, हमीर रासो यहाँ पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, क्वेश्चन नंबर टेन क्या कह रहा है? डॉक्टर गणपति चंद्र गुप्त ने हिंदी का पहला कवि किसने माना है? डॉक्टर गणपति चंद्र गुप्त ने हिंदी का पहला कवि किसे माना है? तो किसे माना है? शालिभद्र सूरी को। किसे माना है? शालिभद्र सूरी को। प्रश्न संख्या ग्यारह देखिए, प्रतिभोज निबंध किसका है? प्रतिभोज निबंध जो है वह किसका है? आप सभी साथ साथ जवाब देने की कोशिश कीजिए, क्योंकि आप यहां से पढ़ा हुआ है तो रिवाइज कर सकते हैं और नहीं जानते हैं तो सीख सकते हैं। तो यहां पे सही आंसर रहेगा गुलाब राय। प्रतिभोज निबंध किसका है? गुलाब राय का। तो यहां पे बी आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, कला का जोखिम निबंध संग्रह किसका है? कला का जोखिम निबंध संग्रह जो है वह किसका है? शांतिप्रिय द्विवेदी, भागीरथ मिश्र, निर्मल वर्मा या महादेवी वर्मा। तो बारह नंबर प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? कोशिश कीजिए आप सब, बहुत अच्छा ट्राई कर रहे हैं आप सब। ऑप्शन सी सही रहेगा, निर्मल वर्मा, ठीक है। कला का जोखिम निबंध संग्रह जो है वह निर्मल वर्मा का है। प्रश्न संख्या तेरह देखिए, शुद्ध कविता की खोज उन्नीस सौ छियासठ में हुई थी, है ना। इसकी रचना किसके द्वारा किया गया है? महादेवी वर्मा, भागीरथ मिश्र, रामधारी सिंह दिनकर या शांति प्रिय द्विवेदी। शुद्ध कविता की खोज उन्नीस सौ छियासठ, इसकी रचना किसके द्वारा किया गया है? बहुत अच्छा, वेल ट्राई। यहाँ पे सही आंसर रहेगा ऑप्शन सी रामधारी सिंह दिनकर, ठीक है। तो यहाँ पे सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा। प्रश्न संख्या चौदह देखिए, कविता क्या है? ये जो निबंध है वह किसका है? कविता क्या है? क्या है? एक निबंध है। यह किसके द्वारा लिखा गया? नगेंद्र, रामचंद्र शुक्ल, हजारी प्रसाद द्विवेदी या फिर महावीर प्रसाद द्विवेदी।
तो प्रश्न संख्या चौदह का फटाफट आप सब आंसर गेस कीजिए। सही आंसर जो रहेगा वो रहेगा रामचंद्र शुक्ल। क्या रहेगा? रामचंद्र शुक्ल। तो यहाँ पे ऑप्शन बी आपका सही जवाब रहेगा। प्रश्न संख्या पंद्रह की तरफ मूव करते हैं। झूठ सच निबंध किसका है? झूठ सच निबंध जो है वो किसका है? गुलाब राय का है, सिया राम शरण गुप्त का है, निर्मल वर्मा का है या विष्णु प्रभाकर का है? झूठ सच क्या है? एक निबंध है। किसका है? सिया राम शरण गुप्त का। तो यहाँ पे ऑप्शन बी आपका सही रहेगा। प्रश्न संख्या सोलह देखिए, निम्नलिखित में से दिनकर का निबंध नहीं है। यहाँ पे चार निबंध आपको दिया गया है, उसमें से तीन जो है तो दिनकर का है, एक नहीं है, वो आपको फाइंड आउट करनी है। चलिए प्रश्न संख्या सोलह का, और हाँ यहाँ पे एक क्वेश्चन आपके लिए भी होगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना होगा, तो क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा। तो यहाँ पे सही आंसर जो रहेगा वो रहेगा गाली। ठीक है, हमारी सांस्कृतिक एकता, वेणुवन और मिट्टी की ओर, ये सभी जो निबंध हैं वो दिनकर जी की है, लेकिन गाली इनकी नहीं है। तो गाली किसकी है आपको बताना है। ठीक है, गाली किसकी है आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो यहाँ पे ऑप्शन डी जो है सही रहेगा, और गाली अगर निबंध है तो किसकी है आपको बताना है। चलिए प्रश्न संख्या सोलह देखिए, सोलह के बाद सत्रह पे आते हैं। निम्नलिखित में से जैनेन्द्र का निबंध नहीं है। यहाँ पे एक ऐसा निबंध है जो जैनेन्द्र का नहीं है, वह कौन सा है? जड़ की बात, पूर्वोदय, साहित्य का श्रेय और प्रेय, ये जो आप देख रहे हैं ये सभी जो हैं जैनेन्द्र की हैं, लेकिन साहित्य देवता जो है इनकी नहीं है। तो यहाँ पे डी जो है सही जवाब रहेगा। प्रश्न संख्या अठारह ध्यान से देखिएगा, साहित्य अवलोकन निबंध किसका है? विनय मोहन शर्मा, शिवदान सिंह चौहान, रामविलास शर्मा या देवेंद्र सत्यार्थी। साहित्य अवलोकन क्या है? एक निबंध है, किसका है भाई? तो है विनय मोहन शर्मा का। तो यहाँ पे ए जो है बिल्कुल सही जवाब रहेगा। प्रश्न संख्या उन्नीस देखिए, साहित्य अनुशीलन निबंध जो है वह किसका है? विनय मोहन शर्मा, शिवदान सिंह चौहान, रामविलास शर्मा या देवेंद्र सत्यार्थी। किसका है भाई? तो है शिवदान सिंह चौहान का। तो ऑप्शन यहाँ पे बी आपका सही रहेगा। प्रश्न संख्या बीस देखिए, निबंध के बाद हम लोग फिर से निबंध की बात कर रहे हैं। निम्नलिखित में से देवेंद्र सत्यार्थी का निबंध नहीं है। यहाँ पे एक ऐसा निबंध है जो कि देवेंद्र सत्यार्थी का नहीं है, वो आपको फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पे सही आंसर क्या रहेगा? देखिए, रेखाएं बोल उठी, क्या गौरी क्या सांवरी, कला के हस्ताक्षर, ये सभी जो हैं देवेंद्र सत्यार्थी के हैं। न्याय का संघर्ष जो है ना ये इनका नहीं है। तो आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा किसका है, और इसका जो आंसर आपको कमेंट बॉक्स में ही पिन करके मैं दे दूंगा। ठीक है, तो आप दोनों क्वेश्चन को जो पूछा गया आपसे उसका आंसर आपको बताना है। ठीक है, चलिए प्रश्न संख्या इक्कीस देखिए, निम्नलिखित में से यशपाल का निबंध नहीं है। यशपाल का जो निबंध नहीं है वह कौन सा है? बात बात में बात, गांधीवाद की सौ सौ, न्याय का संघर्ष और धरती गाती है। तो ये तीनों जो है ना, ये तो यशपाल की है, लेकिन ये धरती गाती है नहीं है, ठीक है। ऑप्शन यहाँ पे डी सही रहेगा। प्रश्न संख्या 22 देखिए, निम्नलिखित में से राम वृक्ष बेनीपुरी की रचना नहीं है। राम वृक्ष बेनीपुरी की रचना इन चार ऑप्शन से कौन सी नहीं है, वो आपको फाइंड आउट करनी है। तो ध्यान से अगर देखेंगे आप तो यहाँ पे ज्ञात होगा कि गेहूं और गुलाब, माटी की मूर्तें, बंदे वानी विनायको, ये सभी जो है राम वृक्ष बेनीपुरी की रचना है, लेकिन बाजे पायलिया के घुंघरू ये नहीं है, तो डी यहाँ पे सही रहेगा। प्रश्न संख्या 23 देखिए, निम्नलिखित में से कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर का निबंध नहीं है। कौन सा नहीं है भाई? तो अगर ध्यान से देखते हैं तो जिंदगी मुस्कुराई, महके आंगन चहके द्वार, दीप जले शंख बजे, ये सभी जो है कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर का है, समय समय पर ये नहीं है, तो यहाँ पे डी सही रहेगा। प्रश्न संख्या 24 देखिए, खरगोश के सिंह निबंध किसका है? खरगोश के सिंह तो होते नहीं है, लेकिन एक निबंध है खरगोश के सिंह, वह किसका है? कन्हैयालाल मिश्र, उपेंद्रनाथ अश्क, प्रभाकर माचवे या केदारनाथ अग्रवाल। क्या होगा सही जवाब इसका? बहुत सही, आप सब ट्राई कीजिए। तो यहाँ पे जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन सी रहेगा, प्रभाकर माचवे। खरगोश के सिंह निबंध जो है वो प्रभाकर माचवे का है, तो ऑप्शन यहाँ पे सी सही रहेगा। प्रश्न संख्या 25 देखिए, यौवन के द्वार पर निबंध जो है वो किसका है? यौवन के द्वार पर एक निबंध है, वह किसका है? नगेंद्र का है, रामचंद्र शुक्ल का है, रामविलास शर्मा का है या हजारी प्रसाद द्विवेदी का है? किसका है? यौवन के द्वार पर। तो यहाँ पे जो सही जवाब इसका रहेगा वो क्या रहेगा? नगेंद्र, डॉक्टर नगेंद्र का है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए सही रहेगा। तो इस तरीके से पार्ट 8 यहाँ पे कंप्लीट होता है और उम्मीद करता हूँ आप सबको सेशन पसंद आया होगा। तो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो पसंद आने पे लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा और पीडीएफ के लिए Telegram चैनल ज्वाइन कीजिएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दिया गया है। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं आप सबके साथ नेक्स्ट पार्ट में, तब तक आप हमारे साथ बने रहें।